सब्सक्राइब कर दो कि अबुए टो कि अबुए तो सार इदर आईये सार यहां पर सब लोग आचुके है सार अम्रुत मुहरत शुरू हो गया है शुरू किया जाए हम मन में सबसे तेज सबसे चालाख हम सभी में सबसे वफादार अकेले तुम ही बोलोगे क्या जो लिखाय समझ में नहीं आया या हैंड राइटिंग अच्छी नहीं लगी बेना कोई कुंडली देखे सिर्फ मेरी हिम्मत देखकर पंडित ने कहा था मैं पुलिस वाला बनूंगा तुम लोग मेरा गुस्सा देखना चाहते हो तू देखेग हमेशा आपके सेवक हमेशा आपके सेवकबन कर रहेंगे और जब कोई तरक्ष्ट की तरह अब पंडीस टेशन में प्रेयर हो है इस ने मेरी बेजजति की के तारीब सरे इस पीसाहब आवी गया कि देस्ट विफ हरylfed ते लिपास प्र॥ प्र॥ वह तिर हुँ ठीपरी के इस पुछू॥ tür ये इंगलीय Perché ऑम इंशारब कोन है मैं मेहें रेट वुट सेखैर सेखैर की न गई चमश्वां एक काऊणस्य कैसी है Sir, sir, I take no Rishwat, sir. One wife, sir. Two small, small children, sir. We have to do something to play at home, sir. What is he saying? Sir, actually, what he is saying is, compared to last month, our crime rate has dropped by 13%. And we have installed CCTV cameras around the station to monitor from here. Good job. Thank you, sir. If you don't know English, then you can learn it later. Sure. And if you don't know English, then I will speak in Hindi. Okay, sir. Yes, sir. Shepat Lee ke 10 minute bhi nahi huye ab tak. Or is nne meri side kaat li. Agar is ki speed pay brake nahi laga ya, to meri jindgi bina sukhay papad jaysi ho jayegi. Isko brake kya lagao ge sir? Ye koay road pe chalti bhi kar ya bus naihi hai. Ye to poori ki poori misail hai. Let's do the beat, go! Na, ha, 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 ha. Oh, oh, oh! ओ, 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 goddamn. आरे बंगर फाग़े लोगे जो!! कि आप पाग़ी जी तो है आप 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 सुने आप आप ने को ने बाग़े खुड्य आप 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 आपद आप तेरेको बॉल रहा हूँ चल फोट। छोड़ो चौड़ो उसका चाल ने गालतो याजा पिर पुज़े? क्या भाई सबको एक ही बार मारा और मेरे को दस-दस बार मारा तुमने तेरा लंगोटिया यार समझाए जो एक दो मार कर छोड़ दूँगा पुलीस टू पुलीस हो या कोई पोस्ट मैं पता है तुरे किसको लखा रहा है वाई ज्योती को नाम से तो पता नहीं चलता लड़का है या लड़की क्यूं में जोती पाइश चोड़ और भाबा प्यार से बोल रहाँ होंगा भणक मत आपके नाम से सब लोग इस इलाके में काते क्य पावर पावर आपको उसको दिखानी हो कि भाई जाओ मेरे को फसा कर खुद भाग गया है आज मेरा लड़ने का मून नहीं है इसलिए तेरे को मैंने माप किया नहीं बेटा अगर फिर किया ना अगर तूने मेरे को एक बार और मारा तो देख लेना मैं क्या करूंगा बताना क्या करेगा मैं रोदूंगा सर बैर तुम ही बोलो ना इसको अगर किसी लड़की को आँख उठाकर भी देखा ना थांक यू वो तो ठीक है लेकिन इतनी रात को आपके लिए यहां क्या कर रही थी मैं किसी से मिलने के लिए घर छोड़कर भाग रही हूं ओ लव स्टोरी है अब वो इस वक्त गीता बस्टॉप पे मेरा इंतजार कर रहा होगा आए मैं आपको ड्रॉप कर देता हूं श्री राम ने तो यही जगा बताए थी श्री राम का तो पता नहीं लेकिन बारिश आगे चलिए कोई बात नहीं बता दीजिए मैं बुरा नहीं मानूंगी तुम आधी रात को उससे मिलने निकली हो वो तुमें भगा कर कहीं ले जाएगा हस राओं क्यूंकि प्यार व्यार समझ में नहीं आता इसमें ना समझ आने वाली तो कोई बात नहीं है प्यार इस बारिश की तरह है हमें कभी भी किसी भी वक्त प्यार हो सकता है जैसे ये बारिश भी कभी भी किसी भी वक्त हो जाती है इतना ही सिंपल है सुना था लोग प्यार में पागल होते हैं आज देख भी लिए अगर उसमें पागल पनना हो तो वो प्यार ही कैसा अगर प्यार में पागल पनना हो तो हम ताज महल को भी बिल्डिंग समझ कर भूल जाएंगे उसे प्यार के निशानी समझ कर कभी याद नहीं रखेंगे क्या तुम्हें कभी किसी से प्यार हुआ प्यार तो हुआ है लेकिन मुझे नहीं लगता उसमें ऐसा पागल्पन था तुम पहले मुझे अपनी कहानी सुनाओ उसमें पागल्पन था या नहीं यह बात में मैं तै करूंगी यह बस कुछ दिन पहले की बात तो मुझे यहां क्यों लेला है बेटा आज पहली सालरी मिली है मा तुम्हें कुछ लेकर देना चाहता है यह लीजे पार्किंग का टिकेट अभी इसकी क्या जरूरत है अब नहीं तो फिर कब मा आप बस अंदर चलिए मा के लिए कोई अच्छी सी साडी दिखाई यह साडी देखिए मैडम आप इसमें अपने बेटे की तरह सॉलिट दिखें मतलब यह आपको सूट करेगी मैडम यह वाली नहीं कुछ और दिखा यह कैसी है मैडम अच्छा यह देखिए यह वाली बहुत अच्छी है कितनी की है अरे वो सब आप छोड़िया ना इसे पैक कीजिए कितना हुआ नाइन थाउजन फाइवांड्रेड सालरी मिलते ही मेरा बेटा मुझे यहां ले आया आप बहुत खुश किसमत है भगवान सब को ऐसा बेटा दे पास कहां छोड़िया एक बेटा अपी तो पारकिंग लेते हुए निकाला था अब हलो आप मिस्टर विजय बोल रहे है येस आपका वॉलेट को गया है हाँ आपको कहें पर मिला क्या अभी आप कहां पर है साउत इंडिया शॉपिंग मॉल के फर्स फ्लोर पर आपका वॉलेट मेरे पास है वही रुखिए मैं आपसे वही आपकर मिलती हूँ ओके इंस्पेक्टर विजय आपका वॉलेट थांक यू किसी को बताना मत यही के पुलीस वाले का वॉलेट एक लड़की ने ढून कर दिया सब हसेंगे यह कौन थी बेटा पता नहीं मा कितनी सुंदर है ना हा मा पता है ना तेरे शर्मा अंकल ने क्या किया था जा किया अपनी बेटी की शादी तुम से करवाने के बजाए किसी डॉक्टर से करवा दी अगर तुछे ऐसी कोई लड़की मिल जाए ना तो अब उने अकल आएगी तो फिर किसी और लड़की से क्यों मा इसी से शादी कर लेता हो ना मुझे तो यह बहुत पसंद है आप बिल देकर आए मैं उसे ढूनता हूँ अब इस नंबर से लड़की ने फोन किया था ना मैं उस लड़की को नहीं जानता उसका फोन बंद पड़ गया था तो मैंने अपना फोन उसे दे दिया उसके बारे में कुछ बता चला यहां बैटे रहने से कुछ नहीं होगा सर जाके ढूणना पड़ेगा उसका नाम अड्रेस कुछ भी नहीं पता तो कहां ढूणनेंगे उसे क्यो मेरा नाम और अड्रेस तो पता नहीं ता आपको फिर भी मुझे खोज के ढूण लिया ना इस बेवकूफ के चकर में क्या पड़ना कोड का टाइम हो गया चलिए सर फिर में दर्द हो रहा है गाड़ी रोक कर एक कड़क चाय पिला दो ना सर आपने दोस्तों के साथ तू पिकनिक पर नहीं जा रहा है हम पुलीस हैं चुबट टेररिस्ट को बिर्यानी खिला सकते हो मुझे गरीब को एक चाय नहीं पिला सकते है वकवास बनकर चाय तो है पिला दे बबुलल चाय देना तो अविधिया सर मेरे लिए ग्रीन टी शकल देख नॉर्मल चाय कोई नहीं पिलागा ग्रीन टी चाहिए हेल्थ के लिए अच्छी होती है सर लगता है अंदर माल मैंने कुछ नहीं क्या मैंने कुछ नहीं क्या मैंने कुछ नहीं क्या मैंने कुछ नहीं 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 कुछ नही सर, मैं खोड नहीं हूं सर, मेरी माा बहुत बिमार है क्रवाइ खरीद आकली पैसे नहीं है करें gust never रास्ता नहीं पचाता सर.. आजम मा की कसम ये लीजिए गलती होगा मैम सॉरी सर, म क्र लिए दभ क्र ले लेना.. hang ...क्या कर रही है अप मेले जोट बोल रहा है भाले ही जूट बोल रहा हो लेकिन मां का नाम लिया है छोड़ दो ऐसे थेंक्स मेना नमस्ता सर्थ ये मेरी मां की आखी निशानी है बहुत-बहुत शुक्रिया इक्सक्यूज मी ये बात सबको बताईएगा जरूर कि पुलीस वाले गुम हुई चीजे ढूनते भी है या कि रूटि ये वाय नड़की बहुत शन्सेटीव लगती है जिसकी बूसे शादी होगी ना सारी शैलरी चैरिटी में देदेगी तूने कहा था ना भिणा ड़्ूंडे नहीं मिलें ये तो भिण दूंडे ही मिल गई तेरी ये पर्स वाली लड़की है सर उसके सामने शर्म रहे हैं सर वह गई कहा है कि अग्षार कॉन हो भाईशाब तुम फिरकी की तरह गुमते गुमते आ रहे हो मेरा नाम कृष्णौ रहे हैं मेरी बेटी का नाम कावेरी है उसने मुझे दस पैंतालीस पर फोन किया था और उसने मुझे कुपाल राम बस्टॉप से पिक अप करने तुम लेट हो गए उसका लवर पिक अप करके भाग गया होगा वो ऐसी लड़की नहीं है सर सही कहा माबाप की नजर में उलाद हमेशा अच्छी होती है फिर कारना में सामने आते ही अकल ठीकाने आ जाती है फोन जान बुझ के स्विच ओप किया ताकि तुम्हारा ध्यान भटका सके ऐसी बात पही है सर यह राजा अगर अब हम उसे ढूणने निकले भी न तो वो अपने लवर के साथ भाग चुकी होगी और मानलो उसको पकड़ भी लिया तो वो लोग बोलेंगे हम एक दूसरे से प्यार करते हैं तुम लोग हमको रोक नहीं सकते मैंने ऐसे बह कोपाल राम बस्टॉप से पिक अप करने को कहा था जब मैं ग्यारा बजे वहां पहुंचा तो वो वहां पर नहीं थी अब उसका फोन भी स्विच ओफ हो चुका है मुझे डर है कि उससे कहीं कुछ हो न गया हो प्लीज तुरंत इसकी तहकिकात कीजिए यही आपकी कंप्ल फिर सस्पेंड कीजिए सर अगर वो लड़की किसी के साथ भाग गई है तो हमारा बस एक घंटा बरबाद होगा लेकिन अगर कहीं किसी ने उसे किड्नाप किया हो तो उसकी पूरी जिंदगी बरबाद हो जाएगी प्लीज कॉपरेट सर मुझे गोपाल राम बस्टॉप की कैमेरा फुटिज चाहिए जल्दी पॉने 11 तक रिवाइन करो सर वो रही मेरी बेटी सर सर मेरी बेटी को बचा लीजिए सर प्लीज मेरी मेरी बेटी को बचा लीजिए रिवाइन करो रिवाइन करो कार नमबर पर जूम करना यह ट्लियार नमबर है सर इसकी डीटेल्स आपको सिर्फ शोरूं से मिलेगी आउनलाइन नहीं पता चलेगा वहाँ पर किसी को ठीक से सिगनल क्यों नहीं मिल रहा है यह एरिया डॉक्यार्ड के पास है ना तो रात के 10 बचे के बाद सिगनल जाम हो जाते हैं इसलिए किसी को सिगनल नहीं मिल पा रहा है लेकिन यह आदमी लगातार फोन पर लगा हुआ है इसका मतलब इसके फोन में नेट्वर्क आ रहा है यह पका बीएसनल का नेट्वर्क है सर हलो बीएसनल डिस इस विजय सब इंस्पेक्टर गोपाल राम बस्टॉप पर एक आदमी लगातार दस चालिज से दस पचास तक फोन पर बात करा था मुझो उसका नंबर चाहिए इस इस नंबर को मेरे डिवाइस से कनेक करें ओगे सर इस नंबर लगाओ इस नंबर लगाओ इस नंबर लगाओ अए आए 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 काने रहे तू? इंस्पेक्टर विचर की रहे जात्ष काने की अवडित की विचर काने विवर अवाज़ की रहाज़ की रहाज़ की रहाज़ की रहे हैं मूद खराब करके रख दिया तूने तो तेरी तो कि अजसरे दया पराब दोना कि अजसरे दिया तो कि अजसरे रख जया कड़ कि अजसरे वो तो अजसरे । मेरी बच्ची का मेरी डैडी हमने इसे चन्म दिया है और आपने इसे नहीं सिंद्गी दिया है इस गैंग को आपने आदे घंटे में पकड़ लिया इस हीमेश मेता फ्रम गुजरात ने लेटेस्ट टेक्नोलोजी का इस्तेमाल करके फोन में नंबर तो सेव करना आता है नहीं टेक्नोलोजी की बात करता है इस ऑपरेशन को कितने अफिसर ने अंजाम दिया है सर श्री कृष्णा स्वयम मैदान में उतर जाए तो पांडवों क के लिए नहीं आज के श्री कृष्ण मिस्टर हिमेश मेता चेजिंग किंग मिस्टर हिमेश मेता सबी न्यूस पेपर में आज कल बास आपके इस चर्चे हो रहे हैं पबलिसिटी तो बराबर चे भाई और कलेक्शन वीक है उसका क्या किस्मत का दर्वाजा ये कोई बात नहीं कुछ भी नहीं हुआ है तो तुझे शरम नहीं आती इस लड़की ने स्कूटी गाड़ी को ठोक दी और तो चुप-चप निकल रहा है डर कोई नहीं हुआ है छोड़िये न इस बात का फैसला मैं करूंगा पहले मेरे सच स्टेशन चलो इसकी गाड़ी को ठ अगर आप बिना कंप्लेंट के कोई आक्शन लोगे तो आपको दो साल की सजा हो सकती है अगर लेडी कॉंस्टेबल के बिना किसी लड़की को पुली स्टेशन लेकर गए तो नौकरी जा सकती है अगर इस तरह के एक्सिदेन केसे में और सेक्शन 108 की बाल में तो पता ही होगा अरे 108 तो एंब्यूलन्स का नंबर है फिर यह सेक्शन में कब से बदल गया वोली सर किस सेक्शन की अंडर आप हमें स्टेशन ली जा रहे हैं मैं तो मजग कर रहा था और तुम नन्नी सी मासुम लड़की मेरी बातों में आ गई मै मैं तो बस ड्रामा की प्रेक्टिस कर रहा था आज कल शेयर में बहुत नकली पूलिस गूम रही है ने तो यह से में पबलीक अलर्ट है और सब समझ रहे है कि नहीं मैं तो यह चेक कर रहा था और इस टेश्ट में तुम पास हो गई बराबर शेने और इसी खुशी में हमार तक तो यही पता था कि पैसे लेते कैसे हैं, देते कैसे पता नहीं था, इस लड़की ने मुझसे पैसे निकल वाए, इस लड़की को तो मैं छोड़ूंगा नहीं, बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे सर, आप मुझे मुझे मौका तो दीजे, ऐसा सबक सिखाऊंगा न, लव कर लिया, उसकी शकल देखती ही समझ गी थी कि वो पका गवार है, इसलिए नकली सेक्षिस बना दिये, तो मैं आप आगे हैं सच में, इसक्षिस बना उफेँ कि अबचे ही, है अब एचाम तो मगार आप जाएंगा एटक्या वार्वा न, छोर भॉझे कि वी मोगार देखती हैं। है अ.. है तो, है, झावा है, तो, है नही है, तोुछा है है, अब एँ जो अबत दोटक्षिस हैं। आप यहां कैसे वो लोग कहते हैं कॉफी अच्छी मिलती है अफकॉस आप बैठें ना थांक यू कौन सी कॉफी लेंगे आप शायद लोगों ने यह नहीं बताया कि कौन सी कॉफी अच्छी है जी वो यहां की कैपचीनो विद एक्स्ट्र कॉफी शॉट बहुत अच्छी है ट्राइ करेंगे शॉट यह वही चेन वाला लड़का है जोदो ने, पर रूब करता है निए अटी करती है जोुदुध भी गजो कर दो पेकिया है उस दिन आपने मेरे हेल्प की थी न यह में तरह से ट्रीट है वह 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 हुआ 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 है किसके ख्यालों में खुया है बेटा उसी लड़की के बारे मैं सोच रहा हूँ शायद मुझे उससे प्यार हो गया है मा तो जाकर डिरेक्ली कि उसे आयले भी के लें के देता है मा आयल लव यू जा बिटा ओल दे बैस कापची नो विट एक्स्टर कफी शॉट वो कहा है इसका मतलब उसने अपको बता है नहीं उसकी शादी फिक्स हो गई है तो उसने जॉब छोड़ दिया वाट एनिवेज मुझे दूसरी कास्टिमर्स भी अटेन करने हैं ओके बस फिर रात सुभही में वहां से अकेला निकल कर बाहर आ गया और शाम को जब ड्यूटी से वापस आ रहा था तो मुझे आप दिख गई बिल्कुल सही कहा था आपने आपकी स्टोरी में पागलपन तो नहीं लेकिन दर्द जरूर है I'm really sorry नहीं नहीं sorry की क्या बात है मैंने हमारी दोस्ती को प्यार समझ लिए पर उसके लिए वो बस दोस्ती ही थी वैसे प्यार करना बड़ी बात नहीं है किसी का प्यार मिलना बड़ी बात है मेरी किसमत में यह नहीं था अरे मेरी कहानी छोड़ो श्री राम को फोन करो ना अब तो बारिश भी रोग गई है अब तो अल्रेडी बारा बच चुके अगर आपको परिशानी ना हो तो मेरा घर पास में है बिलाल मेरे साथ चलिए उसका कॉल आ जाएगा मुझे कोई परिशानी नहीं लेकिन आपको तकलीफ नहीं देना चाहती इसमें तकलीफ किस बात की मा कहती है मुसीबत में पड़ी आप अकेली रहते हैं नहीं मा के साथ रहता हूं फिल्हाल वो आउट उफ टाउन है कला जाएंगे आपका अपना घर है नहीं किराय का घर है यह मेरी मा का कमरा है आप यहां आराम कीजिए लगता है आपकी मां आपसे बहुत प्यार करती हैं सिर्फ प्यार ही नहीं मुझ मे में जान बसी हूंगी यह सो लॉकी बहुत देर हो चुके आप आराम कीजिए गुड़ नाइट गडिनींग कुछ की याद आ रही है ना तो चमड़ प्यार में उसकी याद प्यार में प्यार में इस उनका मज़ा के उड़ाया जाता है अरे नहीं आरम तक मैं तरह बिंध करसकता हूं अचानक पता चले जिससे प्यार है उसकी शादी हो रही है तो दिल तो तूटेगा पर क्या करे पुलीस वाले का दिल है संभाल लिया वो छोड़ो तुम्हारी श्री राम से बात हुई नहीं अब तक नहीं हुई उसका फोन अब तक नौट रेचिबल है तो अब तुम क्या करोगी श्री राम की घर जाकर पता करती हूं मैं चलू तुम्हारे साथ ने-ने-ने मै बीच रोड पर मेरी कंस्ट्रक्शन चालू है वहां के लोकल गुंडों ने उसे रुखवा दियो और अब पचास लाग की डिमांड कर रहे हैं कौन है वो पांडा अपनी कंप्लेंड लिखिए मैं आक्शन लोंगा ठीक है सर पांडा के खिलाफ कंप्लेंड कोई भी कुछ भी कंप्लेंड करेगा तो तुम एक्शन लोगे मेश्टर चंद्र शेखर सर कंप्लेंड लिखने के लिए खाली पैन पेपर काफी नहीं है कोट में जाकर गवाही देनी पड़ती है उसके लिए जीगरा है क्या मैं गवाही दूंगा सर सूँ वाच्छे यही द नोकर और यह सब सिन्दर बेटी मंदिर गई थी जह सअ करए पांड़ा यह बहुत समझ यह बहुत शीमेंड का भाव बहुत बड़ गया है इसके लिए 50 लाक नहीं दे सकता 30-40 लाख में महांडवली करो, बात खतम, पोलिस का थोड़ा मान रखो, ओके, थेंक यू, मैटर सुल्जा दिये राजा, 40 लाख पांडा को देना और 5 लाख मुझे, केस, अच्छा हुआ मेरे पास आ गए, शाम तक पैसे यहां पहुचा देना, मैं दे दूँगा सर, चंद्रशेखर जी, मैं एक्षन लेने के लिए तयार है, क्या आप कंप्लीन लिखने के लिए तयार हैं, पैसा मेरी बेटी से ज़्यादा मायने नहीं रखता है, सर, पंडा, तुमने जितने मांगे तेलिया है, जाद, टाणी, पंडा, तुमने जितने पैसे मांगे माने देती है, मेरी बेटी का छोड़तो आप, ये सब पुलिस स्टेशन जाने से पहले सोचना चाहिए था, तुम्हें, मेरी बेटी का छोड़ो, अबेच चाले दाशा, जुर्म करने वाले और जुर्म सेहने वाले के बीच में हमेशा एक ही कवच होता है, और वो है पुलिस, खा की मैं खड़े इस शेर पर भरोसा कीजिए और अपनी कंप्लेंड लिखिया साथ, कर दो टुछ! लोहwelt प्सक मोचाइः जान गातो! तर अच लिंप जूड़ वान है? रहा सुले जिंप नेहास टीमा... अजय हम देन, वैसे आए खेपेटें.. अएवर अचछाई राव निंद मश्नाभ प्रचस लिए रावश्नाभ सेटिग पयाश्नाभ प्राईेक राहँ, रावश्नाभ यावश्नाभ लिएचानाभ अएचानाभ क्या बात है श्री राम के घर पर ताला लगा हुआ था आसपास की लोगों से पूछा पर उन्हें भी कुछ नहीं पता तुम दोनों का कोई कॉमन फ्रेंड नहीं है क्या वेनु नाम का एक फ्रेंड है वो पनरामा हेल्स में रहता है हाई हाई श्री राम का फोन नहीं लग रहा कुछ पता है वो कहाँ है एक मिनिट उसने ये लेटर देने को बोला था हाई बेबी मैं तुम्हे अपने दिल की बात मुह से नहीं कह सकता इसलिए लेटर लिख रहा हूँ तुमसे शादी करके मुझे खुशी ज़रूर मिलती लेकिन मैंने स्वाती से शादी करने का फैसला किया क्योंकि उसके परिवार ने मेरे आगे की पढ़ाई का खर्चा उठाने का फैसला किया है और तुम भारी फैमली मुझे सपोर्ट नहीं करती मेरा फ्यूचर इंपॉर्टेंट है माफ कर देना क्या हुआ मुझे नहीं पता सर उसने सिर्फ यह लेटर दिया था तू ऐसे नहीं बोलेगा चल इसे छोड़ दो विजय तुम मुझे किसी बस्टॉप या टाक्सी स्टान तक छोड़ सकते हो पर तुम जाओ इनसान चाहे जो भी गलती करें फिर भी उसका परिवार हमेशा उसे अपनाने के लिए तैयार रहता है शायद कल रात तुम्हारा घर से भागने का फैसला गलत था वो धोके बास तुम्हारे लायक ही नहीं था जो हमारी किस्मत में लिखा होता है वो आज नहीं तो कल खुद हमारे पास चल कर आहीं जाता है जानता हूं हमने अपना प्यार खोया है लेकिन प्यार करना नहीं हुआ पीजे अरे मां वापस आ गई यहां तुम वही रुको मैं आ रहा हूं अरे नहीं नहीं तू रुक मैं आता हूं हुआ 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 है सिर्वे गहरी चोटानी की वज़े से दिमाग के एक हिस्से में खून जम गया है अगर हमने तुरंत ओप्रेशन नहीं किया तो पेशिंट कॉमा में जा सकता है और उसकी मौत भी हो सकती है प्लीज डॉक्टर ऐसा मत कहिए आप ओप्रेशन शुरू कीजिए ओप्रेशन के लिए आपके डिपार्टमेंट ने जो पांच लाग का इंश्रेंस दिया उसके अलावा पचास लाग का खर्चा और होगा पचास लाग रोपे दिखने में तो अमीर लगते हो पर रियक्शन मेडल क्लास जैसा है ऐसा यहान ही चलेगा पास में ही यह गवर्मेंट हॉस्पिटल है आप इने वहां ले जाएंगे मेरा कोई नहीं है मेरा भी इस हॉस्पिटल के लावा कोई नहीं है तेखिए डोक्टर मैं सारे पैसे इंस्टॉल्मेंट में लॉट आ दूँगा अब आपरेशन मत रोकिए एमाय के स्कीम के लिए यह कोई बैंक नहीं है अपनी मा को ले चाएगे दॉक्टर ऐसा ब Central करके मेरे हाट में कुछ नहीं है मैं कुछ भी करके वो पैसे लोटा दूँगा फ्लीज डॉक्टर कितनी बार कहूं तुम से डॉक्टर पैसे कब तक जमा करने होंगे कल सुभा दस बजे तक दस बजे तक हम पैसे दे देंगे आप ओप्रेशन की तैयारी कीजिए विजे तुम परिशानी में हो मैं भी परिशानी में हो और हम दोनों की परिशानियों का बस एक ही हल है लेकिन तुम्हें एक रिस्क लेना होगा मैं मा के लिए कोई भी रिसको उठाने को तयार हूँ बोलो क्या करना है मुझे किटनाप करना होगा किटनाप? मेरे मामा जी को फोन करो और उनसे कहो तुमने मुझे किटनाब किया है और उनसे 50 लाग की डिमांड करो और अगर पुलिस को खबर की तो मुझे मारने की धमकी दे दो मेरे मामा जी तुम्हारी बताई हुई जगा पर आकर 50 लाग रुपए दे देंगे लेकिन क्या उनके पास इतने पैसे होंगे तुम्हें पता भी है मैं कौन हूँ इंडस्ट्रिलिस्ट महेंद्र वर्मा की भान जी हूँ वो अपनी आधी जायदाद अल्रेडी मेरे नाम कर चुके है मैं बस 5 साल के थी जब मेरे माबाग की एक आकसिडन में मौथ हो गई मामा जी ने ही मुझे पाल पोस्कर बढ़ा किया और वो मुझसे अपने साखे बेटे से भी जाधा प्यार करते है भगवान दो राउंड पास हो गए हैं एच्छे राउंड और पास करवादो पहली सेलरी आपकी दान पेटी में डाल दूँगा क्या बोस फोन छोड़कर इंटरव्यू पर ध्यान दो इस कंपनी की डीटेल चेक कर रहा हूं इस कंपनी की डीटेल उसमें चेक क्या करना है भई बेस्ट केवल इंकम की वज़े से नहीं होती कस्तमर्स भी बढ़ने चाहिए इस कंपनी का मुनाफ़ा तो हर साल बढ़ रहा है लेकिन कराहक कम होते जा रहे हैं अगर मुझे ये जॉब मिला तो मैं इसी इश्यू पर ध्यान दूँगा इसक्यूज मी लगता है बहुत ज्यादा टेंशिन में हो यह कोई गवर्मेंट जॉब नहीं है जो इंटर्वी में पास हो गए तो मिल जाएगा यह कॉर्परिट जॉब है प्रॉजेक्ट्स और टागट्स के रूप में यहां हर रोज एक नया इंटर्वी होता है इंटर्वी लेने वाले को हमें यह अहसास दिलाना होगा कि हमसे बेटर कोई नहीं है So be confident Guys, interview is over क्या कह रहे हैं? Interview खत्म? कब और किस ने ली? यहीं और इसी वक्त इस company के managing director Mr. Vikramadity And the selected candidates are Bharat and Manso आपने हम में से सिप इन दोनों को ही सेलेक्ट यूं किया मुझे यह बात अच्छी लगी कि तुमने दूसरे candidates से डरे बिना उनकी मदद की तुमारा confidence मुझे पसंद आया Thank you sir इसने यह नहीं सोचा कि कमपनी से क्या देगी इसने यह सोचा कि यह कमपनी को किया दे सकता है तुमारा intention अच्छा लगा Thank you sir Got it मामा जी ने मेरे शादी कहीं और फिक्स करती थी लेकिन मैं तो श्री राम से प्यार करती थी ना इसलिए मैं अपनी घर से भागाई जब आधी कमपनी तुम्हारे नाम पर है तो श्री राम ने किसी और से शादी क्यों की उसका और मेरा रिष्टा मेरे मामा जी को हरकिस मन्जूर नहीं था कहां मैं और कहां वो मैं उसके लिए अपनी फैमली को छोड़ने के लिए तैयार थी और शायद इससे लिए उसने मुझे ही छोड़ दिया ये करने से मेरे परिशानी तो बाहल हो जाएगी लेकिन इससे तुम्हें क्या मिलेगा मैं कल ही घर से भागी थी ना अगर वापस चली गई तो वो जरूर समझ जाएंगे कि मैंने उसी के साथ भागने की कोशिश की होगी लेकिन बात नहीं बनी और मैं हमेश्या के लिए सबकी नजरों में गिर जाओंगी लेकिन उन्हें ये पता चला कि मैं किड़नाप हो गई हूं तो उन्हें सच्चाए की भनक तक नहीं लगीगी अब सिर्फ तुम्हारे फैसले पर तुम्हारे मा की जिंदीगी और मेरी इस्जत दोनहों ठीक होई हैं तुम मुझे क्या करना होगा जो बिटा तुम ठीक तो हो फिलाल तो वो ठीक है एए तुम कौन हो मेरा नाम जानकर क्या करेगा तेरी भान जी को मैंने किड्नाप किया है किड्नाप किया तुचाता वो सईस अलामत घर पहुचे तो कल सुबह तक पचास लाग तयार रख तुने चाला की गिया पुलीस को खबर की तो उसे मैं मार दूँगा प्लीज वेट वेट तुम्हें जो चाहिए मैं दूँगा उसे कुछ नहीं होना चाहिए डैड सुदर्शन वो मैं मैंने सब सुन लिया सर कोई भी आपकी जगा होता तो यही करता थांक यू वेरी मुच सुदर्शन मुझे एक नहीं कार नया सिम और मोबाइल अरेंच करके दो शूर सर आप सब कौन लेए आपकी भान जी को किटनाप किया गया आप से किसने का मेरी भान जी किटनाप हुई है आपको किसी ने गलत खबर दी है सर आप उन्हें दो मिनिट के लिए यहां बुला लीजे हम चले जाएंगे पढ़ाई के लिए वो होस्टल में रहती है आप अमारी फोन पर बात करवा दीजे कन्फर्म हो जाएगा आप मेरी बात सुनिये देड मैने इन्हें बताए तुम्हारा दिमाग खराब हो गया डेड समयुक्ता के लिए 50 लाग दुक्या हम 50 करोड भी दे सकते हैं लेकिन जिसने उसे किटनाप किया है उसका पता लगाना ज़रूरी है अगर हमने पुलिस को बताया तो वो समयुक्ता को मार दीगा मेरे बताने से पहले क्या आपको पता था कि मैं पुलिस वाला हूँ अगर वो प्लान बना सकता है तो हम भी प्लान बना सकते हैं इस ब्रीफ केस के अंदर GPS सिस्टम लगा हुआ है कैश इसी के अंदर ले जाईए लिए और उसके बारे में पता लगाने के लिए हम आप सभी के नंबर टाप करेंगे कैश रेडी है ना हाँ हाँ कैश रेडी है बताओ कर पहुचना है मेरा बेटा लेकर आएगा काली पैंट सफेज शट पहना कर नौ बजे सेंट्रल मॉल भेज़ो कारगान पीछे की तरफ खड़ी है सर्थ कर दो दो आए हुचना नहीं को फ्रक्राइश तरफ एंड लाएश मऩ्टी तरफ चौप को अगान अन। यह तराफ बड़को मैलेशिए फाल्पिंग मॉल प्राईश कि अलूँए कि मलेशिए निरॉस अजिए के शदिए के अजए नजय का विरे बाटियूगास बाटियाश देशीं में आप में इचाने। सीधियों से फिर्स फ्लोर पर वॉश्रूम में आ जागा वॉश बेसिन के नीचे एक ब्राउन बैग पड़ा है ब्रीफ केस से कैश निकाल कर उस बैग में डाल दो और ब्रीफ केस को वहीं भैंक दो फिर बैग लेकर सीधा चौतिक लोर पर आ जाओ जीपियस वाल ब्रीफ केस मिसिंग है सर बोलो तुम्हारे पीछे बेबी लैंड शॉप है उसके अंदर जाओ ताहीं तरफ एक रिमोर्ट कंट्रोल वाली गाड़ी है जिसके अंदर एक ब्लाक कलर की टोपी है उसे उठा लो अपने फोन को स्विच आफ करके वहाँ पर रखतो और वहाँ जो फोन है उसे उठा लो गाइस कुछ तो कर बढ़े वी अलर्ड उस टोपी को पहन कर लिफ्ट से ग्राउंड फ्लोर पर आजा लिफ्ट से बाहर निकल दी एक जिट नंबर टू के सामने तुम्हें एक बिना नंबर प्लेट की सफेद गाड़ी दिखेगी उसकी डिक्की में पैसो वाला बैग रख गाइस अधिते लिफ्ट से नीचे जा रहा है थर्ड फ्लोर सेकंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर ग्रांड फ्लोर अधिते ने ब्लेक क्या पैनी उसका पीछा करो कैफुली यस सर् मैं यसका प्रस्ट एक जैसे कपड़ों में इतने सारे लोग कहां से आ गए मतलब यह उसी की कोई चाल है वो अकेला हम सब को फसा रहा है कितो डॉक्टर ऑपरेशन सक्सेस्टर थैंक्यू डॉक्टर थैंक्यू तुम नहीं होती तो आज मैं थैंक्स तो मुझे कहना चाहिए तुमने सिर्फ अपनी मां के लिए नहीं बल्कि मेरे लिए भी इतना बड़ा कदर मुठाया सर किटनैपर सम्युक्ता के नंबर से बार बार फोन कर रहा था हम लोकेशन ट्रेस कर रहे हैं सर हर बार उसने कॉल एक मिनिट के अंदर ही काड़ दिया इसलिए हम उसकी लोकेशन ट्रेस नहीं कर पाए है सर सर सीसी टीवी फुटेज में भी मॉल से कुछ पता नहीं चल पा रहा है सर जिन लोगों ने ब्लैक अन वाइट ड्रस पेने हुए थे वो सब मरोती जैन पैक के सेल्समेन थे हर अपते उनकी बीटिंग सेम टाइम पर होती है कि नापकस ने उसका फायदा उठाया उसका पैसा लिए हुए दो घंटे हो चुके लेकिन अभी तक लड़की का कोई आता पता नहीं आखिर उसे कब और कहां छोड़ेगा हलो उसे सिल्वर बीच रोड पर वीता बस टॉप पर चोड़ गिया है बची सेफ है शुक्रे है तुमने आज जो मेरे लिए किया है उसका कर्ज मैं कभी नहीं भूला सकता नहीं तुम्हें बाए कहकर मैं जिम्मेदारी को बुलाओंगा मैं तुमसे बादा करता हूं कि जल्दी सारे पैसे लोटा दूगा कुछ लोग जिन पर हमें पूरा भरोसा होता है न वो विश्वा कर चले चाते हैं तुमने तो अंजान होकर भी बस दो दिनों में मेरे लिए कितना कुछ किया तुम्हारी मा से मिलने मैं जल्दी आओंगे बाधा करती हूं थैंक यू बाए मामा जी आते ही होंगे तुम्हें जाना चाहिए क mówi कि यू यू बिए विए wykor बंब में में यू बदी के नखे चके बाशा समुआ करती है नख बदेछ, रिए किया ही है भाल इस टुमने के ही है यू ओती है झाल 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 पंख्ट्ट्ट्प्ट्प्रव्रेश्ट Oh my God! Hello? 108? शिस्टर, मा के साढ़िया है। सिस्टर, मा के साढ़िया है। मा... तु डर क्या था। तुझे क्या लगा था, मैं तुझे छोड़कर इतनी जल्दी चली जाओंगी। तुझे अकेला छोड़कर, मैं कहां जाओंगी रिया पकले। अभी तो तेरी शादी करवानी है। जाओंगी जाओंगी। Sir, order please. वन चापुचिनो जाओंगी जाओंगी। शहर में किड़नापिंग की एक और घटना। जानेमाने इंडस्ट्रिलिस्ट बहेंद्र वर्मा की भांजी किड्नाप हो गई है। हमें मिली जानकारे के अनुसार किड्नापर्स ने उनसे 50 लाख रुपए की मांग की है। किड्नैपर्स की 50 लाग की मांग पूरी करने के बावजूद उन्होंने अब तक उनकी भांजी को नहीं छोड़ा है। अभी-अभी मिली जानकारी के मताबिक कल सुबह ही उस किड्नैपर्स ने वो पैसे किसी अस्पताल में जमा करवाए थे। ये है किड्नैप की गई महिंदर वर्मा की भांजी समयुकता वर्मा की तस्वीर। हाइट 511, रंग गोरा। सूत्रों से ये भी पता चला है कि वो शायद किसी कॉफी शॉप में काम किया करती थी। अगर समयुकता महिंदर वर्मा की भांजी है तो वो लड़की कौन थी। हॉस्पिटल से मिली कैमरा फुटेज से अभी अभी ये पता चला है कि इस किड्नैपिंग के पीछे इस पुलिस वाले का हाथ है। इसका नाम विचे है और ये थ्री टाउन पुलिस स्टेशन में सब इंस्पेक्टर है। पूरे डिपार्टमेंट में हल्चलसी मच गई है क्यूंकि किड्नैपर एक पुलिस ऑफिसर है। तरह तो कि मचटना नहीं नहीं है। तरह तो कहाते है। कोने तो देख, मैं नहीं जानता तु कौन है, पर मैं तुझे ढून निकालूँग, तू मुझसे नहीं बच सकता अवे हीरो, मुझे पकड़ने की बाद तो तू बाद में सोचना, पहले अपने आप को बचा कर भागने की सोच शेर सिर्फ शिकार करना जानता है, डर कर भागना नहीं सम्युक्ता सेफ रहेगी तो तू भी सेफ रहेगा अगर उसे कुछ भी हुआ तो जिन्दगी का पहला इंकाउंटर तेरा ही करूँगा गड़ लाक सेम टु यू सम्युक्ता वर्माथवा आपको कोई पता नहीं चल पाया है यह केस और भी विवादर के हो गया है क्योंकि इस केस में पुलीस वाले का हाथ है सर किटने पर एक पुलीस मेने क्या है सच है हमसे पहले तो आपको पता चल गया अगर पुलीस वाले ही यह सब करेंगे तो जंता सुरक्षत कैसे महसूस करेगी किटनापर पुलीस वाला है और उसे पकड़ने वाली भी पुलीस ही होगी रिपोर्टर नहीं हमारी मदद कर सकते तो कीजिए बिनावाजे पब्लिक में डर और अफ़ा फैलानी की ज़रूरत नहीं है सर जब उसने आदे गंटे में किटनेपर को पकड़ लिया तो मुझे लगा लड़का टेलेंटेड है एक्सपीरियंस ने ये पता नहीं था यार सर ये किटनेपर को कितने साल की सज़ा मिलती है छे साल तो कम से कम और जिसने पूरी प्लानिंग की उसकी कम से कम बारा साल अच्छा बारा साल मतलब कॉंग्रेचुलेशन सर आपका रिटार्र्मेंट फंक्शन जेल में ही होगा ये क्या बकवास कर रहा है तू भूल गए कि आपने उस दिन क्या कहा था उससे मैं तेरे साथ हूँ इसको छोड़ना मत पूरे देश को पता चले कि कैसे मैंने इसका बैंड बैंड बजाया येस सर मुझे लगा उससे माफी मगवा के मेरे दोजार वापस लिया आएगा मैंने उसे किड्नेप करने थोड़ी कहा था त्री टाउन सी आई ही मैस मेता फ्रम गुजराट सर बैट जाई थैंक यू सर किड्नेपर के बारे में आप क्या जानते है यह आप मुझसे नहीं इनसे पूछिये सर यह और वो एक दूसरे के बहुत करीब थे ओ बहुत करीब थे ओ हम एक ही डिपार्टमेंट में मिलकर काम करते थे बस इतने ही करीब थे तो किड्नापिंग के बारे में आपको तो पता हो गए कहा है था ना आपके रिटार्मेंट फंक्शन जेल में होगा मैं आपसे पूछ रहा हूं सर हमने उस पचास लाख रुपे के जरीए उससे पकड़ा पचास लाख रुपया सर पचास लाख रुपों के लिए इस तो इसने किड्नापिंग गी थी ना हलो क्या सोच रहे है इतनी अमिर लड़की आखिर कॉफी सोप में काम क्यूं कर रही थी कॉफी सोप में काम क्यूं कर रही थी इसमें नया सिमकाड है सर जरूत पढ़ने पर आपको फोन करूंगा हॉस्पिटल में पचास लाख रुपे खर चुके हैं स्पेशल ओफिसर ने आपको उसके सर ये पकड़ा है डिपाट्मेंट से आपको सस्पेंट कर दिया गया है अरिस्ट वारन भी निकाला है आपके खिलाफ जिस डिपाट्मेंट को आप इतना प्यार करते हो वो आज आपको ही दोशी समुझ रहा है सर ये सब हो क्या रहा है ये साजश है जब दुश्मन में सामने से वार करने की हिम्मत ना हो तो वो ये हथियार अपनाता है लेकिन आपका दुश्मन कौन हो सकता है सर। इमांदार इंसान की परचाई भी उसकी दुश्मन होती है दुश्मन किसी भी रूप में आपकी जिंदगी में आ सकता है मेरी जिन्दगी में वो उस लड़की के रूप में आया उस लड़की ने आपके साथ ऐसा क्यूं किया? पता नहीं पर उस लड़की के जरीये किसी ने मुझे इस जान में भसाया है मेरा उसे बचाना सच था पर उसका श्रीराम के लिए वहाँ आना जूट था मैंने उसे गुंडों से बचाया ये सच है लेकिन ये बात कि वो महिंद्र वर्मा की भांजी है बिल्कुल जूट किडनापिंग का प्लान मेरा था ये सच है लेकिन सम्युकता को मैंने किडनाप किया ये जूट है अब समयुकता का किड़ना पर मुझे इसमें फसा रहा है ये किसी की बहुत सोची समझी साजिश है लेकिन इस सारे प्लैन के पीछा आकिर कौन हो सकता है सर ये पता लगाने के लिए सबसे पहले उस लड़की को ढूड़ना होगा मेरा एक काम करो प्राइवेट नंबर से मुझे कॉल आया था उसका पता लगा नंबर का पता तो मैं अपने एक कंट्रोल रूम से निकाल लूँगा लेकिन उस लड़की को हम कहां डूड़नेंगे तुझा पता ही ये कौन है ये वाइजएक का डॉन जोनती है वाइजएक का जोती उसे पकड़ते ही पता चल जाएगा की वो लड़की कौन थी उस लड़की को मुझे से मिलाने के लिए इतना बड़ा ड्रामा किया मतलब जोती के आदमी उस ड्रामा का एक हिस्सा थे क्या सर आप चुप क्यों है मेरी समयुकता के बिना मैं मर जाओंगा काफी बातें सामने आईए जिनका जवाब हमें चाहिए तब ही पुलिस डेबार्टमेंट कुछ कर पाएगा आपकी भांजी और इस कंपनी की M.D. समयुकता कॉफी शोप पर काम क्यों कर रही थी बेटी समयुकता तुम्हारा कोर्स खत्म हो चुका है मैं कंपनी तुम दोनों को सौफ चुका हूँ तो क्या सोचा है कब जोइन करोगी कंपनी जोइन करने से पहले मैं नीचे के लेवल से काम करना शुरू करना चाहते हूँ नीचे के लेवल पर मतलब मतलब शुरू में मुझे सबसे छोड़े लेवल पर काम करना है तुम ही सब काम करने के क्या जरूरत है बेटा जरूरत के लिए नहीं मामी अनुभाव के लिए महनत की कद्र जानना चाहती हूं मैं है क्या बोल रही है तू तो कुछ बोले से मां हम विरासत के बारे में सोच रहे लेकिन ये शकसियत के बारे में सोच रही है सम्युक्ता और अब को फोन किया है और इदने बड़े घर से आती है ये बात सिर्फ आप लोग जानते है लेकिन किड्नैपर को भी इस बात का पता लग गया और उसने सीधे आपको फोन किया बीच में कोई कड़ी छूट रही है कहीं और कोई खिचडी पक रही है जिसके बारे में अभी हम नहीं जानती है कि डोल किसने बन करवाया बेक पिल्कुल सभी टाइम पर आया तु भाई तेरा इंजार कर रहे थे ना मैंना हिसा कब बोला आप इससे क्यों डर रहे हो भाई याज आपके एरिया में इसका घूसा नहीं खाया ना तुने अब तक बेटा इस बार हमारा घूसा खाएगा भाई बोलो तो भाई इसे अभी यहीं ठोकते हैं लगाता है इसे मारने के लिए हमारी आदमी तड़ा प्रें हों गए लेकिन इसने तो हमारी एरिया में हमारी ही बजा दी मेरे पाइली शादी है सर प्लीज मेरे को छोड़ दो सर्क इस लड़की के पीछे भाग रहे थे वह कौन लड़की हो गया ते रहा सर उसने बोला था कि हमें पचास हजर दी कि अगर आम उसको पकड़ने का नाटिक करेंगा पचास हजर लेकिन तुमने तो हमेंसे पचीज क्यों दूप में चटका दिलवा रहा है यह डिसकुशन बाद में करेंगे ना सर पाइसों के लिए मेरे मन में लाले चा गया था लेकिन आपके मार के बारे में पता होता हो तो महीं है काम नहीं करता तुम कहां मिले थे उससे पानोरमा हिल्स प्लैट नंबर 303 में उसने अरे एसी रूम में बैटकर मज़े से खाता था उसकी वज़े से रोड पर खाना पड़ रहा है ओ तरी हम सब एक्दम सावधाने सर जैसे ही उसको देखेंगे तुरंट पकड़ लेंगे सर हाँ सर अरे उस गधेड़ी की वज़े से मुझे सब लोग विजय जैसे ही दिखने लगे हैं सर यह तो मुझे भी विजय लग रहा है सर अब यह टाइम पास बंद कर और जल्दी से उसे पकड़ जदी चला वार गंदी वार घंदी सर यह तो वही है सर स्पेशल ओफिसर को फोन करूं क्या शिकार में ने किया तो उसे खाऊंगा भी मैं ही हलो एन टीवी तुमारे लिए सेंसेशनल ब्रेकिंग न्यूज केड़ने पर विजय को अरेस्ट कर लिया है जल्दी सारे न्यूस चेनल को इधर बुलाओ लेकिन पहले उसे पकड़ तो लो आज तक जितना ढोकला भापड़ा खाया उसकी कसम आज इसे जले भी बना कर खाऊं एक दिन पहले में उससे यहां मिला था यह हो ही नहीं सकता एक हफ़ते से हम लोग बाहर थे आज ये सुबह हम आए आपको कोई गरत फहमी हुई है हेंड जब हेंड जब बोला तो हाथ उपर करने का बकुड़ा इतना भी नहीं मालूब कर दो हैंज आप सर प्लीज मुझे छोड़ दीजए मैंने किड़नापिंग नहीं की अगर तुझे छोड़ दिया तो तुझे चालाकि से भागने की पबलिसिटी मिल जाएगी और अगर पकड़ करखा तो पकड़ने की पबलिसिटी मुझे मिलेगी सर मिरा यकीन मानिए तेरी कोई कहान ही नहीं चलेगी बकुड़ा मेरे साफ मुझे कुछ नहीं सुनना सर एक मिनट सर देखो मैं तुम्हारी बातों में नहीं आने वाला अपने हथियार फैंक दो अरे तुम लोगों को कोई गेम सोका क्वेस्टन पूछा जो इतना सोच रहे हो ओडर दिया है तो हथियार फेको मैं आपकी गन में बुलट डालना तो भूली गया मम्मी जिंद्गी में पहली बार तुने कोई ढंका काम किया है अब ही सुनले बकुड़ा भगवान भी तुझे नहीं बचा सकता बगवान की ज़रूरत नहीं है सर आप खुद ही लॉक ओपन करेंगे मैं पर कैसे ऐसे अरे अरे खोबी जा राजा अरे खोबी जा पकुड़ा अ अ अ अज तो मांद मांद जान बची है अरे हटो हटो जल्दी हटो सामने सेटो आपने कहा कोई सेंसेशनल न्यूज है विजय को पकड़ते हुए सियाई हिमेश मैता बुरी तरह गायल उन्हें सांतों ना देने पहुंचे कमिस्नार हैं बहुदूरी पर साभा सीदी सीएम ने पर आप तो सही सलामत हैं से देखो क माम्मी नमस्ते सर हलो सर जिस प्राइवेट नंबर से आज सुभा आपको फोन आया था वो अजय भूपती है जिसे अपने फार्माउंस पर पकड़ा था वो दो दिन पहले ही बेल पर छूटा है सर फिलहाल उस नंबर की लोकेशन संद्रे गॉल्फ कॉर्स बता रही है क्या रे जेल में होनी की बजा तू यहां पुलिस नबर तक पकड़ा नहीं है मैं उन में से नहीं जो पकड़े जाने के डर से भागते हैं पुलीस वाला हूं जिससे क्रिमिनल्स भागते हैं यूम्स कारी कि झुली है झाल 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 तुझे तो उसी दिन खतम का देना चाहिए था बोल ये सब तुने किसके कहने पर किया बोल बताओ सम्युकता को कहा रखा है किड्नैप तो ने क्या और मज़से पूछता है मैंने किड्नैप किया है न्यूस पर आते ही तुने मुझे फोन किया था न हाँ मैं कॉफी शॉप में तुझे बदला लेने आया था और तभी मैंने ब्रेकिंग न्यूस देखी फिर मैंने सोचा कि तुझे तो पुलिसी मार डालीगी तो फिर मैं क्यू मारू बेरा इसकी डैपे से कोई लेना देना नहीं सिल्वर बीच रोड के किनार एक लड़की की डेड बॉड़ी मिली है ये वही रोड है जिसके गीतापन स्टॉप पर किर्नैपर ने सम्युकता वर्मा को छोड़ने का वादा किया था अब सवाल ये उट रहे हैं कि क्या ये शव सम्युकता वर्मा का ही है या नहीं सर्थ क्या पोजिशन है बॉड़ी कुछ तिर पहले ही निकाली गई है सर्थ आइडेंटिफिकेशन अभी बागी है अफिसर ये बॉड़ी मेरी सम्युकता की नहीं हो सकती है आप होसला रखिए और बॉड़ी को इडेंटिफाई कीजिए बॉड़ी जड़गनि अजड़ी चिछ शनाS 5झेट। सम्युक特 शैरे लिचशन ही तून क्यारे बॉड़ी चर्पेंदा bnó का अढlanे के भीक लिड़गे रगशो क्वेंटो यह यह समयुकता नहीं है कुछ लोग जिन पर हमें पूरा भरोसा आता है वो विश्वास तोड़कर चले जाते हैं तुमने तो अंजान होकर बस दो दिनों में मेरे लिए कितना कुछ किया मुझे समझ नहीं आ रहा है कि हमारी क्या गलती है जिनना पर जितने पैसे मागे थे हमने उसे दिये फिर भी उसने सम्युक्ता को नहीं छोड़ा हमें हमारी सम्युक्ता सही सलामत वापस चाहिए उसकी कोई भी खबर देने वाले को हम 10 करोड रुपए देंगे और विजय यह आफर तुम्हारे लिए भी है और तुम पर कोई केस भी नहीं होगा इस लड़की की पूरी डीटेल्स चाहिए मुझे ओके सब्सक्राइब साफिकर दैक्स बंच जो ओके सब्सक्राइब रेड़कर गाई आजब आट जो इंव राइट नाव ए ए रुको मैं तुम से कह रहा हूं विजय रोख जाव विजय दों से भाई। वु metallicम में हो साफान वगो रूम जा गहान हो लु भाई। क écrit के बोले वान 1026 suggested y। यु नहीं हो बीषे वगो झा ye हैा मया में हो थो गाहन संहुर्ण संहुर्ण बंत क् saf 화이न कम ओन गेर इन यह सब क्या हो रहा है यह सब क्या हो रहा है सम्युकता तो तुम्से प्यार करती थी पर तुम्ने उसे सब्कैणिक क्यों किया सम्युकता मुझ्से प्यार करती है तुम नेılar ता पोला तुम्हें रूंटेछि क्रफसरां कि शाद करने के लिए आदा गहाद्स नेवानिक पूला था सोच रहा था और आप सामने आ गई मेरे बारे में क्यों आज रक्षा बंधन है यह राकी बांद दीजिए तुम्हारी माँ आप कैसी है सॉरी मैडम मैने उस दिन जूट बोला था पर उस जूट ने मुझे अज एक अच्छा इंसान बना दिया आपने जो मुझे पैसे दिये ते उससे मैंने खुब दारूपी मैडम तभी मुझे विजय सर मिले और उन्होंने मुसे कहा कि कभी भी मा का नाम लेकर जूट मत बोलना और यह दुकान खुलबा दी है मा जरा यहां आना मा मैने आपसे कहा था ना यह वही मैडम है नमस्ते मैडम सिर्फ आपकी और एसाई साहब की वज़ा से मेरा बेटा आज इमानदारी की जिन्दगी जी पा रहा है थांक यू तुम्हारा हेलमेट शॉपल आइडिया अच्छा था था थांक यू पहले कभी नी खाया क्या इसे आसे आराम से बकड़ो और अपना मूँ खोलो जब मैं बच्पन में खाना नहीं खाती थी ना तो पापा भी मुझे ऐसे ही खिलाते थे उस वक्त लगता था कि मैं कोई राजकुमारी हूँ कॉंग्राट्स किसलिए आज फिर से राजकुमारी जैसा मैसूस हुआ होगा लीजिये माजी थैंक्स हां कॉफी तो बहुत अची है तुमने बनाई यहां कॉफी इंसान नहीं बनाते माजी मशीन में बनती है पता है मैं तो मजाग कर रही थी तुम्हारा नाम क्या है बिटा सम्युक्ता सम्युक्ता सक्सेना सम्युक्ता बहुत अच्छा नाम है लेकिन सानेम अच्छा नहीं है उ अब वीजे के बारे में तेरा क्या खयाल है? अच्छा फ्रेंड है मुझे तो उससे कुछ ज्यादा ही लग रहा है उसने तो उस चोर तक को बदल दिया थाकि तुम्हारी की हुई मदद बेकार ना हो तुम्हारे लिए वो सब कुछ किया जो तुम्हारी डाट तुम्हारे लिए किया करते थे यहाँ तक कि अपनी मा को कॉफी शॉप तक लिया आया ताकि वो तुमसे मिल सके कोई अगर तुम्हारा केर करे तो इसे अटाच्मेंट कहते है पर इस तरह पागलों की तरह पीछा करे तो इसे प्यार कहते हैं, तुझे भी अगर वह पसंद है, तो किस चीज का इंतिजार कर रही है, तुम विजे को गलत समझ रही हो, उसने कभी भी मुझसे ऐसा कुछ नहीं कहा, अब तक मुझसे बिरा फोन नंबर तक महीं मांगा, ठीक है, विजे तुझे प्यार करता है, या या सिर फ्रेंट है, यह बात मैं खल साबबत कर दूगी, हर दिन की तरह उसके आने का टाइम हो गया है, तो बिल्कुल भी उसके सामने में आना है, ओके, लिए सिथ कुआ कि है कि और प्रूजार है, हाई, वो कहा है, उसकी शादिए प्रस्टे प्रस्टे यार्जार निस जब किसी फ्रेंड की शादी फिक्स होती है, तो उसके सारे दोस्त खोश होते हैं, दुखी वही होता है जो प्यार करता है, अब ये बाद तुझे सोचनी है, बीजे तेरा फ्रेंड है या फिर प्यार? रात को जब मैं होस्टल पहुँची, तो सम्यक तो रूम में नहीं थी, फिर मैंने उसे कॉल किया, वैशनवी, कल मामी का बर्थड़े है न, तुम्हें किफ खरीदने, CMR Central Mall आ गई हूँ, ओ, मुझे तीन-चार दिन के लिए घर वापस जाना है, मैंने सुचा तु मुझे बस सुची की खबर थी, उसने सबको अपना नाम सम्यक्ता वर्मा के बचाएं, सम्यक्ता सक्सेना बता रहाएं, अच्छा, सम्यक्ता गिफ्ट लेने के लिए कौन से मॉल में गाई थी, CMR Central, सर, कंट्रोल उम उपर है, सर, चला, सर, ये लास्ट फैड़ी के फुटिज है, सर, वो तीसरा कैमेरा ज़रा फ्रीज करना, इस लर्की को फॉलो कैमेरा, इस लर्की को फॉलो कैमेरा, कार के नंबर पर जूम करना, थोड़ा और जूम करना, मुझे इस कार ओनर के सारे डीटिल्स जल्दी से मेसेज कर दो, ओके सर, किद्नैपर विजय की मा से पुलिस ने हॉस्पिटल में पूछ ताज की, आइसियू में जो पेशेंट अभी उसके हालत कैसी है सर, देखें पेशेंट का अपरेशन काली हो चुका है, और अब वो पेले से काफी बैतर है, हम सिर्फ अपनी ट्यूटी कर रहे हैं, आपको क्या लगता है कि आपके बेटे का इसमें कोई हाथ है, मेरा बेटा तुन्हें हमेशे अक्षन लिया है, पर आज अल्जाम तुछ पर लगा है, तुझे कुछ भी करके अपने आपको निर्देश साबित करना होगा, तुझे मेरी परवरिश की कसम, और मुझे पूरा अलकीन है कि तुछ ये सब कर लेगा, मेरा अशिर्वात तेरे साथ है, क्या तुम्हें भी लगता है कि उस लड़की का परन ऐसा ही साब ने किया होगा, अरे मा, उन्होंने मुझे से चोर को एक इंसान बना दिया, वो ऐसा नहीं कर सकते, ये जो फोटो में ऐसे कहीं देखा है, नहीं देखा सर, रहां से देखो, सही में नहीं देखा सर, पुलीस गरी कमारा वे ये वो माई ते ampli को क्या हdfान एनर लिलया टाल एंसान स्टでिस किम दो लगता है सर देखिए वो किटनापर वाइक लेगे बाद रख रख पॉस्टेबल कमान यूस्टेखिए यूस्टेझ यूस्टेबल और रख बाद बार याज़ रेता रंड दोड़ दोड़न दोड़ाँ कितु शार स्टोर रोम है कि अम्पूर बाइब से हुआए जार खूसु खूसु इच्टूर रेंगों। इस कुछरो खूसु जँआ, कि रिदान सुछरो रेहाँ और रे में अारेंगों। कि रेहाँ कि अवसु आढ़को कि वसुछरो खूसु आएब से उवस। इसकी फोटो यार क्या तुम इसे जानते हो कल राप इसकी गाड़ी का अक्सिडेंट हुआ था मैंने ये अम्बिलेंस बुला कर इसे हॉस्पिटल भेजा था फिर इसके फोन पर किसी का कॉल आ रहा था जब मैंने वापस कॉल करने की कोशिश की तो नहीं कर पाया क्योंकि इसका फोन लॉक था कहीं इसके घर वाले से वापस फोन न करें इसलिए इसका फोन मैंने अपने पास रखने है ये फोन नंबर तो कल कितनी बार फोन किया मैंने तुझे जब सम्युकता और लावन्या को मारने को कहा था तो तुने सिर्फ लावन्या को क्यो मारा अब बोलता क्यों निये कुछ तुने अभी तक सम्युकता को नहीं मारा है ना क्योंकि अगर मार दिया होता तो प्लान के मुताबिक आज लावन्या के बजाए उसकी बाड़ी मिली चाही थी अच्छा मैं समझ गया है बोल कितने पैसे चाहिए तुझे मैं अभी ट्रांसफर करता हूँ पर उसे अभी के अभी खत्म कर रहे हैं गुड़ लक मिस्टर विक्रमा देत्या कौन है भुतू? जो खेल तुने शुरू किया है उसे खत्म करने वाला विनर हूँ मैं क्या खेल खेला है? खिलाडी तो बहुत सारे थे पर उन सब के पीछे दिमाग सिर्फ तेरा सुपब तेरे बाप ने आधी जायदाद जब सम्युकता के नाम पर कर दी तब तूने सोचा कि उसे अपने रास्ते से हटा ना होगा तुझे पता चला कि सम्युकता मुझसे प्यार करती है तो मुझे मोहरा बना कर तुने उसे मारने का प्लान बना है सम्युक्ता के कतल का शक तुछ पर ना है इसलिए तुने किड्नैपिंग का प्लान बना है इसे किड्नैप करके अपने पास रखना है और जब मैं कहूं इसे मार कर इसकी लाश को मेरी बताई हुई जगे पर ठेंगे ना है CMR Central Mall की पारकिंग में तुने सम्युक्ता को किड्नैप करवाया और वही थी असली किड्नैपिंग लेकिन उसके साथ ही तुने नकली किड्नैपिंग प्लान करवाया और तु चाहता था उसमें मैं भज जाऊं इसलिए सम्युक्ता को किड्नाप करवा कर तुने लावण्या को मेरे पास भेजा तुम्हें पता भी है मैं कौन हूँ इंडस्ट्रिलिस्ट महेंद्र वर्मा की भांजी हूँ तेरी नकली किड्नापिंग को अंजाम तक महचाने के लिए जरूरी था कि मुझे पैसो की जरूरत हो तुने मेरी माँ का अक्सिडेंट करवा है फिर जब मैंने तेरे बाप को पैसो के लिए फोन किया तो तुने खुद ही पुलीस को इंफॉर्म किया और इस किड्नापिंग के जाल में पुलीस भी आ गई फिर तुने पुलीस के सामने सारी किड्नापिंग के किस्से को असली बना डा रहा सम्युक्ता के लिए 50 लाग तो क्या हम 50 करोड भी दे सकते हैं पैसे ले कर मैंने तेरे बाप को फोन किया कि मैंने लावन्या को बस्टॉप पर छोड़ा है तुझे तो सब ऐसे पता है, जैसे सब तेरे सामने हुआ है, तुने सही दिमाग लगा है कि लावन्या को तेरे पास मैंने ही भीजा था, और कि डैपर का फोन तेरे पास है तो तुने जरूर उसका भी पता लगाई लिया हुए, लेकिन इस सब के पीछे मेरा हाथ है, ये तु चालाग से चालाग चोर भी जल्दबाजी में कोई नो कोई गल्ती कर बैठता है, तुने भी वही किया मैंने? मैंने कौन सी गल्ती की? अभी तक समझ में नहीं है तुने जो गल्ती की है वो इस वक्त तेरे हाथ में है, ध्यान से देख कल मॉल में पैसे देते वक्त, मैंने तेरा फोन एक्सचेंज करवाया था और तुने उसी फोन से किडनापर को फोन किया अभी तक तुने पूरी दुनिया को एक मुझरिम का खेल दिखाया है लेकिन आज के बाद मैं तुझे एक पुलीस वाले का खेल दिखाऊंगा हम किसी मैदान में नहीं है जो तुम मुझे अपना खेल दिखायेगा ये मेरा चक्र व्यू है किसी चक्र व्यू में फंस जाए वैसा भी मन्यू नहीं हूँ मैं पुलीस अब हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले वो हॉस्पिटल ढूरना होगा जहां उस किड्नापर को लेके गए हैं चलो कर रात सिल्वर बीच रोड पर एक कार अक्सिडेंट हुआ था क्या आप बता सकती हैं कि जिनका अक्सिडेंट हुआ था उन्हें केसा हॉस्पिटल में भरती किया सीशोर हॉस्पिटल्स सीशोर हॉस्पिटल्स सब कुछ हमारे कंट्रोल में है सारे सेसी टीवी कैमरास बंद करवा दिये है पुलिस कवर भी हटा दिया है आप उसे ले जा सकते हैं कहां है वो कहां हुआ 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 है सम्युकता को क्यों नहीं मारा तुने जब आपने फोन किया था मैं उसे मारने ही वाला था किसने कहा है मुझे मारने के लिए अच्छा आखरी ख्वाइश तुम्हारे मामा का बेटा विक्रम अदित्य कितने पैसे दिये उसने 5 करोड मैं 10 करोड दूँगी मुझे छोड़ दो 10 करोड अगर मन्जूर है तो अभी तुम्हारे बैंक में ट्रांसफर कर देती है 13 करोड 36 लाग मुझे ये सारा पैसा चाहिए ठीक है अकाउंट नंबर दो 0514-11400-15392 कितना टैम लगेगा तुम्हारा अकाउंट नंबर आड कर लिया है पैसे ट्रांसफर होने में एक घंडा लग जाएगा मेरे पास इतना वक्त नहीं है पैसा अभी ट्रांसफर करो तो फिर अपने अकाउंट से लॉग इन करके मुझे पैसे रिसीव करने की रिक्वेस्ट भीजो जैसे ही मैं एकसप करूँगी पैसे ट्रांसफर हो जाएगे मैंने तुम्हें रिक्वेस्ट भेज दिया एकसप कर लो हलो मार दिया उसे मार दिया सर समिकता की टेड़ बोडी को सिल्वर बीच रोड पर फैंक दो ओके सर दूसरा टागेट उसी रोड की गीता बस टॉप पर इंजार कर रहा है फोटो मैसेज कर रहा हूं उसे मार कर देड़ बोडी को कहीं तूल टिकाने लगा दिना ओके सर पैसे आ गए मैं निकलती हूं मुझे पता था तुम कुछ ऐसा ही करोगे जरा नीचे देखो तुम पैसे हो गए है ट्रांसफर हां पर तुम्हारे अकाउंट से मेरे अकाउंट में मैं ने तुम्हारे रिक्वेस्ट भेज़ दी है एक्सेप कर लो हलो तो अब बताओ तुम्हे मेरी जान चाहिए यह अपना पैसा अपना पैसा वापस लेना आता है मुझे आई विल बी बैक अधित्या मैं पिछले आधे घंटे से यहां खड़ी हूं मुझे लेने कोई भी नहीं आ रहा और मुझे मेरे पैसे कब मिलेंगे डवले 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 ट ब्लैक स्कॉडर तुम्हें पिक अप करने आ रही है उसमें बैठ जाना डबली डबली करते हैं करें अब अब त करते हैं करें करें इसका मतलब सम्युकता चार दिन से उसी फाम होस में है क्या सबूत है अपना फोन दो ये एक डाक रूम है मेरा अलावा किसी को भी नहीं पता कि ये कमरा कहा है अंदर कोई कितना भी चिलाए आवास बहार तक नहीं आ सकती सम्युकता सांस नहीं ले पा रही है मतलब रूम का ऑक्सिजन सिलिंडर खत्म हो चुका है मेरे हिसाब से वो लगबग एक या दो घंटे तक और जिन्दा रहेगी तेरी महबूबा के पास ज्यादा वक्त नहीं है वो एक घंटे में मर जाएगी इतनी छोटी सी बात सुन कर सद्मा लग जया क्या हाँ वो तो कुछ पुलिस का गेन दिखाने वाला था उसका क्या हुआ असली खेल तो अब शुरू हुआ है अब या तो तो खुद की बेगना ही साबित कर ले या फिर सम्युकता को बचा ले केवल एक घंटा है तेरे पास केवल एक घंटा बचा सकता तो बचा ले अपने प्यार को ये एक घंटा फैसला करेगा कि जी तेरी होगी या मेरी टाइम शुरू होता है अब हलो सम्युकता को बचाने के लिए हमें उस किड़ना पर को पकड़ना होगा अजिए टार मेरी रखिजए टार मेरी टार मेरा कोरा चार वेज़ना है कर दो कर दो झाल झाल सारी फार्वेंटिस पूरी कर दो क्या हुआ उसने बताया कि सम्युक तक कहा है तुने कैसे सोच लिया कि मैं कोई सुराग छोड़ कर जाओंगा तेरी ये हालत देखकर मुझे एक स्कूल में पड़ी हुई कहानी याद आ गई बहुत समय पहले एक राज्य हुआ करता था राजा के दो वारिस थे राजकुमार और राजकुमारी राजा के मरने के बाद वो दोनों ही पूरा राज्य समालने वाले थे पर एक दिन राजकुमार ने सोचा कि क्यों ने वो पूरा राज्य ही हडप ले राजकुमारी को मार कर लेकिन राजकुमारी को एक सैनिक से प्यार हो जाता है जिसे वो राज्य का शासक बनाना चाहती है तो पता है उस राजकुमार ने क्या किया? अपने एक जासूस से उसने राजकुमारी को आगवा करवा लिया और गुफा में चुपा कर रख दिये अब वो सेने घर जागया भटक कर अपनी राजकुमारी को डुणता बिर रहा है लेकिन बस राजकुमार को पता है कि वो कहा है और जानता है कि वो राजकुमार इस वक्त कहा है? वो उसी गुफा के बाहर खड़ा है अब मैं तुस्से एक सवाल पूछूँगा अगर राजकुमार ने राजकुमारी को मार डाला तो फिर राज़े का नया राजा बनूगा मैं लेकिन अगर सैनेक ने राजकुमारी को बचा लिया तो नया राजा बनेगा वो यानी तू चला अब बता कौन बनेगा राजा? बोल कौन बनेगा राजा? हां तू या मैं राचा राचा मैं बनूंगा तू कैसे बनेगा तेरी राजकुमारी को तुमारने वाला हूं अच्छा राजकुमारी गुफा से भाग गई कैसे किया केवल एक घंटा है तेरे पास केवल एक घंटा बचा सकता तो बचा ले अपने प्यार को क्या हुआ होस्पिटल में इस्तमाल होने वाला ऑक्सीजन सिलिंडर फार्म हाउस में क्यों रखा गया था मतलब वहां कोई ऐसा कमरा है जिसमें ऑक्सीजन नहीं है नो चांस हमने सभी रूमस अच्छे से चेक किये थे फार्म हाउस की हर कमरे के दरवाजे पर एक इंगलिश लेटर था क्या मतलब है उनका येस अर्विंद उसके नाम में आठ अक्षर है और फार्म हाउस में आठ कमरे भी हर एक अक्षर एक एक कमरे के उपर लगाया गया लेकिन एन अक्षर का कमरा वहां नहीं था मतलब हमें जाकर वही कमरा ढूरना होगा सिर्फ बीस मिनिट बचे ए आए एच आए दी क्या दीख रहे हो तुम यही एन तो हम ढून रहेते हैं मेरा सारा प्लान पिकाड़ दिया याँ वैशनवी मैं सम्युक्ता को लेकर कमिशनर के पास जा रहा हूँ तुम मीडिया को लेकर वहां पहुंचा ओके क्या इरो अपने प्यार को पचाने के चक्कर में हॉस्पिटल में पड़ी अपनी मा को बोल गया जाना नहीं चाहेगा कि तेरी मा जिंदा भी है या किसी ने उसे मार दिया विक्रम अधित्या तुम्हें मुझसे मतलब है ना आंटी को कुछ नहीं होना चाहिए अगर चाहती हो कि उन्हें कुछ ना हो तो विजय को लेकर हमारी सीमेंट फैक्टरी पर आजाओ चलो चलो कि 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 विजे, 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 हांगे कोल बिटा, विजे, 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 मा, विजे, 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 वि आप इनहे कहा था ना कि आप इसके साथ रहेंगी इसे बचाएंगी तो बचाइये इसे बचाइए मेरा सपना था कि एस ग्रूपस अफ इंडस्ट्रीज को मैं आदितिक ग्रूप अफ इंडस्ट्रीज में बदल दूँ और जो भी मेरे इस सपने के बीच में आएगा उसका यही हश्र होगा तुने इसको बचाने के लिए कितनी मेहनत की नहीं अब मैं इसे तेरी ही आखों के सामने मारूं गा चला बता, कौन जीता? तो जीता? या मैं? हमारी हार और जीत तो इनसान के दो कदमों की तरह होती है बस एक ही पल में हार जीत में बदल सकती है माणना पड़ेगा, तुझे अभी भी लगता है कि जीत तेरी हो तुझे लग सकता है कि तु मेरे सामने इसे मारेगा, तो मुझे क्यों नहीं लग सकता कि जीट मेरी होगी लगता है तुझे गन का मतलब नहीं पता अगर ये चल गई तो भेजा उड़ा देती है Combat Model, 9mm Pistol, Caliber 45 ACP, Frigger, Single Action, Magzine Capacity, 8 Rounds Weight, 1077 Grams, Loaded Magzine Weight, 123 Grams, Total Weight, 1200 Grams 1200 Grams की वजनवाली पिस्टिल से जब कोई पॉइंट ब्लांक रेंज से निशाना लगाता है तो उसका हाथ 45 डिगरी के अंगल पर होना चाहिए, लेकिन तेरा हाथ 40 डिगरी के अंगल पर मतलब तेरी गन में बुलेट्स नहीं है बिना बुलेट्स की गन से बेजा उड़ाएगा कैसे है बुलेट्स कैसे नहीं है मैंने खुद लोड की थी यह देख यह रही बुलेट्स पुलीस के साथ खेल खेलने के लिए दिमाग बुलेट्स से भी ज्यादा तेज होना चाहिए नाओ दा शो बिगिन कर भी! वाई देख ब 속 medic कि वाई जीए वफाद कर दो कि गुती एक हुट बाप में हो? बार रुचर न को न एार रार ज मुद आ एकर आ, न एकर मुद घूज कर दो एकर दोई एकर की लिए हैं स्पिटें! प्रेंट ए week भुप बड़ लाम प्रेंट कर दो कर दो अ कर दो कि दो corrections है अ कि आपरेजीबे डंपने कि जो भॉ हमायोग कि आपरो torchuna CS कि आपर streets सब्सक्राइे सचे कि डे200 है में कि व्यारत कि आपरेयर कि आपके Κाहाँ कि इए कि करो दो पれたंजोंगे जो फब रिखा हुँ है अग कर दो दो लेडिज एंड जेंटलमेन आज से हमारी S ग्रूप आफ कंपनी की नई चियर्मेन है मिस्स सम्युक्ता 20 साल पहले मैंने इस कंपनी का नाम इसके नाम पर रखा था और आज ये पूरा बिजनस ही सम्युक्ता के नाम पर ट्रास्फर करता हूँ मैडम आप भी साइन कर दीजिए सम्युक्ता कितने खुझ लग रही है यही साई टाइम है उसे जाकर कह दे अपने दिल की बात वो कॉफी शाउप में काम करने वाली सम्युक्ता नहीं है मां सम्युक्ता ग्रूप ऑफ इंडस्ट्रीज की M.D. है लेकिन तू दो उसे पहले से ही प्यार करता है ना बिटा इंसान का दिल लालची होता है हर चीज पाने की इच्छा रखता है पर हर इंसान की किस्मत में जो लिखा होता है उसे वही मिलता है मां कभी कभी दोस्ती प्यार में बदल जाती है पर मेरा प्यार हमेशा दोस्ती तक हिसी मित रहेगा चलो चलते हमां बेड़ों आप ने अपने सरनेम लिखना तो भूली गई है विजय यह यहां सरनेम लिखने को कह रहे है मैं अपना सरनेम लिखू या अपने नाम के साथ तुम्हारा सरनेम के लिखने मैं आपने के लिखने यह यहां अपना सरनेम लिखने नाम के लिखने झाल झाल